हमीरपुर में तेजबारिश के चलते पुलिस बरती में खलल पड़ा है और सुबा से दोपहर बाद तक पुलिस बरती प्रक्रिय पूरी नहीं हो पाई है हलांकि दोपहर बाद तक कुछ देर के लिए मोसम ठीक होने के बाद पुलिस भर्ती दबारश शुरू की गई बारिश के चलते भर्ती के लिए पहुंचे सैंक्रों युबाओं को परिशानी का सामना करना पड़ा है पुलिस लाइन दुसटका में 16 से 19 जुलाइ तक पुलिस भर्ती प्रक्रिया चल रही है और भर्ती के लिए 5,400 अभ्यार्थिया ने अबी दिन किया हुआ है भर्ती के दरान स्पी अरजित सेन ठाकों ने शिर्कत की और भर्ती प्रक्रिया कार्जाएजा लिया स्पी अर्जित सेन ने बताय कि पुलिस भरती के लिए प्रक्रिया शुरू हुई है और सुबा से बारिश की बज़े से दोड नहीं करवाई जा सकी है उन्होंने बताय कि बारिश के बाद ही भरती प्रक्रिया को शुरू करवाया जाएगा उन्होंने बताये कि पहले भर्ती प्रक्रिय बढ़ो मैदान में होनी थी लेकिन किनी कार्णों से ही दोसट का मैदान में करवाई जा रही है इसका एक्जेक्ट फिगर जो है मैं से प्रक्रिटी प्रक्रियर ग्राउंड तो इसमें कुछ खामी है जिसा है लेवल नहीं है उस तरह का जिसा है के लनिंग के लिए होना चाहिए नहीं ऐसा कुछ नहीं है यहां पर बडू ग्राउंड जो था हमारे पास पहले था वहां पुलिस पॉरेस्ट गार्ड की भर्तियां हुई थी अलांकि वहां पर हाइड चेस और बाकी वो करने के लिए पीटी एड्मिन जैसे आप मेरे पीशे देख रहे हैं वो करने के लिए अडिक्विट जो मल्टी प्लेक्स होता है मल्टी पर्पस हॉल होता है वो उस टाइम अवेलिबल नहीं था केवल ग्राउंड अवेलिबल था इसलिए हमने यहां पर शिफ्ट करनी पड़ी जिसके ग बाकी जिलों में भी इसी तरह का अरेंजमेंट किया है जहां जहां भी हुआ है इसमें बारिश को छोड़के बारिश के कारण पर समस्या है है वैसा मेरे सामने को क्म्प्लेंट आई नहीं है खड़ा है आप तो जाकर देख सकते हैं जो पानी रुकने के लावा कोई अगर प्रॉब्लम है तो फिर वाप कुद आप चेक कर सकते हैं वैसा हमारी सब्सक्राइब को ही रहना है